ब्रेकिंग नियूस है और इस IPL में अलरीडी इंजरीज के चलते काफी प्लेज बाहर हुएं बट यह सबसे बड़ा जटका हो सकता है क्योंकि पंजाब किंग्स के कप्तान यानि केल राहुल जो है उनको अलरीडी एक हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया है क्योंकि उनक जो अपेंडिक्स है इसको निकाला जाएगा सर्जी के लिए उनकी सर्जरी होगी तो यह तैम आना जाए कि इस IPL से केल राहुल अब बाहर हो चुके हैं और दूसरी चीज यह देखनी होगी कि पंजाब किंग्स को कि उनके अगले कप्तान कौन होंगे अपेंडिस क्या होत ही है और जब दवा से उनको कोई फर्क नहीं पड़ा तो उनको एमर्जंसी रूम में मतलब विदिन दी पायो बबल एमर्जंसी रूम में लेकर जाया गया जहांपर टेस्ट हुए और पता चला कि वह उनको एक्क्यूट अपेंडिस साइटिस है और उसके बाद उसकी साल में शिफ्ट कर दिया गया यानि कि वो बायो बबल एक्जिट कर गये हैं अब सर्जरी एक दो दिन में होगी या कब होगी उसके बाद रिकवरी भी होती है और अपेंडिसाइटिस की सर्जरी के बाद इतना असान नहीं होता कि आप आए और टॉप क्लास क्रिकट खेले तो मुझे लगता है for all practical purposes plus जब भी रिकवर होंगे पूरी तरह ठीक होंगे उनको फिर से क्वारंटीन करके बायो बबल में आना होगा पता नहीं पंजाब तब तक रहेगा इस टॉर्णमेंट में के नहीं रहेगा तो for all practical purposes मुझे लगता है केल रहूल इस IPL से बाहर हो